अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं आजिल हसनात।
और मैं हूं जी ताहिरा अली।
ताहिरा कैसी हैं आप? ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। आजिल, आप सुनाएं, आप कैसे हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह का। अच्छा ताहिरा, मुझे ये बताएं कि रोज़े की चूँकि आमद आमद है, नज़ूल हो चुका है रमज़ान मुबारक का, तो कल पहला रोज़ा था, तो कैसा गुजरा?
बिल्कुल।
मतलब महसूस हुआ कि कुछ कल स्पेशल डे है या नॉर्मल डे था? कैसा गुजरा कल का रोज़ा?
नहीं आदिल, अ, वैसे तो अ, रोज़ा ज़ाहिर है महसूस तो होता है, आपको फ़ील होता है, गो के मौसम काफ़ी अच्छा है, ऐसा कोई गर्मी वाला एलिमेंट नहीं है, लेकिन आप जैसे हम लोग हैं, हम स्टूडियो में होते हैं, बातचीत कर रहे होते हैं आप सबसे, अ, तो और इसके अलावा भी काम करने के दौरान कहीं ना कहीं आपको महसूस होती है, थोड़ी बहुत आपको वीकनेस फ़ील होती है, आपको प्यास की तलब, पानी की तलब होती है, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन वैसे ओवरऑल देखा जाए तो गर्मी के मौसम, जो सख्त गर्मी के रोज़े होते हैं, उनके कंपैरेटिवली आजकल जो रोज़े हैं वो काफ़ी बेहतर हैं, क्योंकि ठंड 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 की तरफ हम जा रहे हैं ना, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ दस दिन और पीछे जाते जा रहे हैं, तो मौसम अच्छा है, इतना फील नहीं होता।
बेहतर है, बिल्कुल ऐसा ही है,
हाँ, एक चीज़ मैंने ज़रूर कल ऑब्जर्व की, क्योंकि कल पहला रोज़ा था, लोगों के बिहेवियर के हवाले से मैं बात करना चाहूँगी कि कहा भी जाता है कि ने, नेकी अच्छे इखलाक का नाम है, ऐसे ही आजिल।
बिल्कुल ऐसा ही है ताहिरा, बिल्कुल ऐसा ही है,
तो लेकिन ये चीज़ आपने भी शायद ऑब्ज़र्व की हो, मैं भी अपने आसपास ये ऑब्ज़र्व कल ही कर रही थी, तो मैंने सोचा ये शो में मैं ज़रूर बात करूँगी कि रोज़े के दौरान चूँकि आपको पता है कि प्यास भूख भी कहीं ना कहीं आपको महसूस हो रही होती है, दूसरा रोज़े की एक अलग से भी खुश्की, गर्मी कहना चाहे का अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा ना, वो हो जाती है, तो हम बहुत जल्दी गुस्सा करने लग जाते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है,
मैंने अक्सर देखा है कि रोज़े में लोग गुस्सा बहुत जल्दी करते हैं, एग्रेसिव हो जाते हैं। आप मार्केट में देखें, मार्केट में लोग छोटी छोटी बातों में झगड़ा करना शुरू कर देते हैं।
झगड़ा कर लेते हैं, ऐसा ही है,
घर में हमारे, आप आप घर में देखें, घर के अफराद भी आपके छोटी छोटी बात होती है उसके ऊपर एकदम से हाइपर हो जाते हैं, वो रिएक्शन ये होता है। लेकिन रोज़ा नाम है जी इखलाक का भी, रोज़ बर्दाश्त का नाम है।
बिल्कुल बर्दाश्त का नाम है,
रोज़े में सिर्फ और सिर्फ आपने ये नहीं कि खाना पीना छोड़ दिया तो बस मेरा रोज़ा हो गया, रोज़ा और भी बहुत सारी चीज़ों का दर्स देता है, फुल एक पैकेज है।
बिल्कुल ऐसा ही है,
तो आपको अपने गुस्से पे, अपने नर्व्स पे भी कंट्रोल रखना है, अच्छे अखलाक का मुजाहरा भी करना है, तभी रोज़े की सारी जो आ, क्या कहना चाहिए रिक्वायरमेंट है ना सारी, वो तब पूरी होगी।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है,
तो ये चीज़ मैंने ऑब्जर्व की, मैंने कहा आज शो में ना आज ज़रूर डिस्कस करनी है ये।
बिल्कुल बड़ी अच्छी बात ताहिरा आपने की। अच्छा मुझे ये बता थे और आज का रोज़ा इसमें क्या फ़र्क महसूस करती हैं या क्या डिफरेंस था?
हाँ, बचपन में तो अब मेरा ख्याल है कि हम मनमौजी होते थे और वो बचपन के क्या ही दिन थे जब, हाँ, वो जब दिल चाहता था रोज़ा अफ्तार कर लिया जाता था, वो वालदा कहती थी कि हाँ बेटा बच्चों का रोज़ा इतना ही होता है, तो वो बड़े अच्छे दिन थे।
वो चिड़ी रोज़ा टाइप है ना? <laughs>
और बचपन के तो यादें ऐसी हैं कि आपको दिल चाहता है ना आपका कि कुछ ऐसा हो, आप बटन दबाएं या कोई चुटकी दबाएं और आप वापस बचपन में चले जाएँ ना, वो तो हसीन यादें हैं, वो तो कभी वापस नहीं आ सकती।
बिल्कुल ऐसा ही है।
मेरे बचपन के दिन कितने अच्छे थे, मुझे तो वो गज़ल भी बड़ी पसंद है, वो जो गाना है बहुत पसंद है वो। तो आज अब चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात से।
पहली खबर क्या आजिल शेयर करना चाहेंगे आप?
अच्छा ताहिरा, मौसम की बात सबसे पहले करेंगे कि लाहौर में जी बारिश की पेशन गोई है जी, 48 घंटे के दौरान बारिश के इम्कानात हैं आने वाले 48 घंटे।
अच्छा, मतलब आने वाले 48 घंटे, आज का दिन और कल का दिन।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और ऑफिस आते वक्त मैं देख रहा था कि बादलों ने जो लाहौर में जो डेरे जमाए हुए हैं, हल्की हल्की ठंडी हवा भी चल रही थी, तो बड़ा अच्छा फील हो रहा था, बड़ा खुशगवार किस्म का मौसम है।
हम्म
और 18 डिग्री सेंटीग्रेड आज लाहौर का जो रिकॉर्ड किया गया है, टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया, और ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इसके इम्कानात हैं दिन भर में लाहौर के टेम्परेचर के।
टेम्परेचर
अगर बात की जाए तो हवा में नमी का जो तनासुब है वो इक्यानवे फीसद है और हवा फाइव किलोमीटर की रफ्तार से चल रही है। और आपको पता है कि इस जो, जो ये जो मौसम है थोड़ा सा बेहतर हुआ है, इस वजह से लाहौर की जो दर्जा बंदी है आलमी फ़िज़ाई आलूदगी में वो भी पाँचवें नंबर पे आ गया है लाहौर जो है, बिल्कुल
बिल्कुल ए क्यू आई हवाले से भी हम अगर बारिश हो जाएगी तो आज मेरा ख्याल और कम हो जाएगा, ये ना फ़िज़ा क्लियर हो जाएगी।
और कम हो जाएगा।
आप भी
वरना तो वरना तो लाहौर और दिल्ली ने ना आपस में जो है मुकाबला शुरू किया हुआ है कि हमने ही टॉप पे रहना है,
मुकाबला शुरू किया हुआ है। हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही। और लाहौर अक्सर बेशतर बाजी जीत जाता है, बाजी ले जाता है।
ले जाता है।
आप भी अपना इस पर रोल अदा करें और फसलों की बाकियात को आग ना लगाएं, कूड़े करकट को आग ना लगाएं। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इसका ख्याल रखा करें। पौधे लगाएं, दरख्त लगाएं। दरख्तों को हम काटते जा रहे हैं और दिन ब दिन आप देखें ना स्मोक और फ़िज़ाई आलूदगी इस वजह से भी बहुत बढ़ रही है, क्योंकि हमने इमारात और बिल्डिंग्स को बहुत फैलाना शुरू कर दिया है और इस हवाले से हम दरख्त काट रहे हैं। तो कोशिश करें हर हर शख्स एक ना एक दरख्त आप लगाया करें और बड़ी अच्छी चीज़ है, खुली फ़िज़ा आप में सांस ले सकते हैं, आपके आने वाले नस्लों के लिए एक सदका जारिया है, दरख्त लगाया करें।
बिल्कुल ऐसा ही है।
अगली खबर जी मेरे पास बड़ी एक ज़बरदस्त खबर है, अच्छी न्यूज़ है कि वज़ीर आला पंजाब हमारी जो मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा हैं, उनकी मौजूदगी में Punjab Safe Cities Authority और एन आर टी सी के दरमियान मुआहिदा हुआ है। आज कल ये ये सी एम ऑफिस की ये की तरफ से न्यूज़ है और 18 शहर जो है पंजाब के, वहाँ पे स्मार्ट SafeCity प्रोजेक्ट्स लगाने जा रहे हैं जी।
अच्छा सही, यानी कि जो लाहौर में और रावलपिंडी पांच अजला में वो और जारी है, छः में, ये उसके अलावा अठारह अजला में ये कर रहे हैं।
आ, जी जी बिल्कुल।
वेरी गुड,
ये लाहौर के अलावा रावलपिंडी, मुल्तान, नहीं सॉरी रावलपिंडी, गुजरांवाला और फैसलाबाद में प्रोजेक्ट्स बाकायदा तौर पे इनका इफ्तिताह हो चुका हुआ है ना, ये तो चल रहे हैं।
इफ्तिताह हो चुका है, सही
ये इसके अलावा अठारह शहरों में स्मार्ट SafeCity प्रोजेक्ट्स बनाए जाएंगे। इस हवाले से जी इन दोनों कंपनियों के माबैन एन आर टी सी और SafeCity के दरमियान ये मुआहिदे पर दस्तखत हुए हैं और ये तकरीब हुई है बाकायदा तौर पे। और अब हम मेरा ख्याल है दुआ भी दुआ गो भी हैं कि क्राइम में भी कमी आएगी इंशाअल्लाह।
बिल्कुल।
और जो ये क्राइम करने वाले देख रहे हैं हमारा शो जी, आप तैयार हो जाएं, आपकी पकड़ का टाइम हो जाता है।
SafeCity रेडी है।
SafeCity, हाँ SafeCity रेडी है। और आपको पता है SafeCity की वजह से कितना ज़्यादा क्राइम की रेशो लाहौर में बहुत फ़र्क पड़ा है।
लाहौर में बहुत फ़र्क पड़ा है, बहुत कम हुआ है,
लोग एक बड़ी पुरफ़िज़ा मुकाम में सांस ले पाते हैं। पी एस एल जैसे आपको पता है क्रिकेट रिवाइवल और ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
इस हवाले से हम तमाम अपनी का, कानून नाफिज़ करने वाले अदारे SafeCity को खराज तहसीन पेश करते हैं। इन अदारों की वजह से ही है कि आज हम इतना सेफली सेफ़ महसूस करते हैं ख़ुद को, लोग भी महसूस करते हैं, बाहर से आने वाले लोग भी कहते हैं कि जी वाकई लाहौर एक सेफ़ शहर है। अब लाहौर के साथ साथ बाकी भी तमाम पंजाब के अज़ला में SafeCity बनने जा रहा है। तो इस हवाले से हम इन तमाम अदारों को जी गुड लक बोलते हैं कि बेहतर हो सके मामलात। और इसमें जो मुल्तान है, बहावलपुर है, सरगोधा है, जो सिटीज़ जहाँ पे SafeCity स्टार्ट होने जा रहा है, रहीम यार खान है, मुजफ्फरगढ़ है, साहिवाल, झंग, अटक, हसन अब्दाल, डीजी खान, सियालकोट, मरी, उकाड़ा, मियाँ वाली, इन इन तमाम जो है वो शहरों में बनने जा रहा है।
सही,
गुजरात भी है, झेलम भी है, शेखूपुरा, उकाड़ा, टेक्सला। तो इन सबको हम मेरा ख्याल है कॉन्ग्रेचुलेशन बोलते हैं इन तमाम शहरियों को कि जी आपके शहरों में बनने जा रहा है SafeCity, तो इंशाअल्लाह अब क्राइम बहुत हद तक कम हो जाएगा।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ताहिरा, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और बिल्कुल, और जो बाकी रह गए हैं वो भी अपना दिल छोटा ना करें, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब का ये मिशन है कि दिसंबर, इस साल के दिसंबर तक पंजाब के तमाम अज़ला में जो है Lahore safe city safe city project जो है वो इंशाल्लाह फंक्शनल कर देंगे वो।
हाँ हाँ, SafeCity प्रोजेक्ट, बिल्कुल। अगली क्या न्यूज़ आदिल आपके पास?
अच्छा जी ताहिरा, आपको पता है कि आईजी पंजाब की ज़ेर क़यादत सीनियर अफसरों का कल जो सिविल सर्विसेज वाल्टन रोड पे जो अकेडमी है उनका दौरा किया है।
अच्छा,
जो ज़ेर तरबियत हमारे अफसरान थे उनको लेक्चर्स दिए। अच्छा बिल्कुल नए बैच को।
यानी कि जो नया बैच आ रहा है।
अच्छा जी, उसमें Punjab Safe Cities Authority के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर मुस्तंसर फ़िरोज़ साहब जो हैं, इसके अलावा सी टी ओ हमारा थी, आई जी साहब खुद थे, ए एस पी शहर बानो जो थी वो भी इसमें शामिल थी।
अच्छा,
इन्होंने जो है वो जो ज़ेर तरबियत अफसरान का जो नया बैच है जी उनको जो है वो लेक्चर्स दिए हैं, ट्रेनिंग दी हैं, बड़े मुफीद जो लेक्चर्स दिए हैं।
ट्रेनिंग दी या लेक्चर दिया। हम्म
आई जी पंजाब का इस मौका पर कहना था जी कि अवामी अवामी खिदमत तहफ़्फ़ुज़ को शार बनाते हुए तमाम इख्तियारात शहरियों की खिदमत इंसाफ की फराहमी पर मरकूज़ रखें। आई जी पंजाब ने ये कहा है जी नए बैच को। इसी मौका पर जी M D safe city authority Ahsan Younis ने नौजवान अफसरान को इंतज़ामी अमूर और दरपेश चैलेंजेस से नबर्द आज़मा होने पर रहनुमाई फराहम की। चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर मुस्तंसर फिरोज़ ने मल्टी टास्किंग समेत अहम मौज़ूआत बारे आगाही दी। तो ये एक बड़ा जो है मेरे ख्याल से उनके लिए एक बड़ा बेनिफिशियल रहा होगा ये।
हाँ, क्योंकि जो ज़ाहिर है नए आने वाले बैच हैं उनको पता चले क्या चैलेंजेस हैं और उस हवाले से वो पहले से रेडी हो मेंटली तौर पे और बेहतर बेहतर परफॉर्म कर सकें।
बिल्कुल ऐसे ही है, रेडी रहें, बिल्कुल ऐसे ही है
जैसे जैसे नई जनरेशन आती है, नए आपके थॉट्स होते हैं, नए विजन्स होते हैं, टेक्नोलॉजी का दौर है, आप अपनी सारी चीज़ों को यूज़ करते हुए, इन तमाम टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए, ब्रेन्स को यूज़ करते हुए हम हम उम्मीद करते हैं कि चीज़ें बेहतर होंगी इंशाल्लाह।
इंशाल्लाह।
और इसी के साथ ही जैसे हम रोज़ाना अपने प्लेटफॉर्म से Punjab Safe Cities Authority की 24 घंटे की रिपोर्ट भी आज शेयर करते हैं, बताते हैं आपको कि कल क्या कारकर्दगी रही।
बिल्कुल।
इस हवाले से टोटल जो पंजाब भर की हमें कॉल्स मौसूल हुई वन फाइव जो कि हमारी इमरजेंसी हेल्पलाइन है, उस पर करीबन सिक्सटी थाउजेंड यानी साठ हज़ार के करीब कॉल्स मौसूल हुई वन फाइव पे, और इसमें गैर ज़रूरी कॉल्स की तादाद बहुत ज़्यादा थी, मोर देन फिफ्टी परसेंट आज गैर ज़रूरी कॉल्स होती हैं।
ये बहुत अनफॉर्चुनेट थिंग है कि देखें हम हर रोज़ अपने शो में कहते हैं कि आप अपने बच्चों को अवेयरनेस नहीं इस हवाले से ख़ुद अपने बच्चों को, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने बच्चों को अवेयरनेस नहीं इस हवाले से कि इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर है, इसको इसका मिस यूज़ नहीं करना।
हम्म बिल्कुल ऐसे ही है।
हम आपसे रोज़ रिक्वेस्ट करते हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा इस तरफ तवज्जो ज़रूर दें अपनी आप।
आपको कोई पुलिस की हेल्प चाहिए आप तब कॉल करें, कोई ट्रैफिक की हेल्प चाहिए, रेस्क्यू की हेल्प चाहिए, फायर ब्रिगेड की हेल्प चाहिए, तो इमरजेंसी हेल्पलाइन है, इसको इमरजेंसी की सूरत में ही आपने इस्तेमाल करना है ताकि अगर कोई ज़रूरतमंद है तो उसको उसकी हेल्प करने में हम ताख़ीर का सबब ना बन सकें आपकी गैर ज़रूरी कॉल। इसके साथ साथ जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर है, जिस अगर कुछ लोगों को नहीं पता तो उनको बताती चलूँ कि अगर आपके साथ कोई खुदा न खास्ता कोई हादसा हो जाता है, आपकी एफ आई आर हो जाती है और कैमरास का आप प्लेबैक देखना चाहते हैं, Punjab Safe Cities Authority के हेड ऑफिस यानी जो लाहौर में कुर्बान पुलिस लाइन में मौजूद है, आप आ सकते हैं अपने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के हमरा। और कल 24 घंटे में 12 पुलिस ऑफिसर्स को इस हवाले से एविडेंस आजिल दिखाए गए हैं।
सही।
और साथ ही साथ जो मशकूक सरगर्मियाँ हैं, चूँकि 24 बाई सेवन हमारे वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान जो मौजूद हैं यहाँ पे सेफ सिटीज़ में और तीन शिफ्टों में ये काम कर रहे हैं, इन्होंने 300 हाँ बिल्कुल, और तीन सौ अट्ठावन मशकूक सरगर्मियों की इन्होंने निशानदही की।
पूरे लाहौर के ऊपर नज़र रखे हुए हैं जी।
इसी के साथ साथ जो हमारा लॉस्ट एंड फाउंड डिपार्टमेंट है, बहुत बेहतरीन डिपार्टमेंट हाजिर, और अब तक ये पाँच हज़ार गुमशुदा अफराद को अपनों से मिलवा चुका है और इसी के साथ साथ करीबन नौ हज़ार गुमशुदा चीज़ें और इन मतलब गाड़ियाँ, व्हीकल्स, इनको उनके वुरसा के यानी लवाहिकीन के या फिर उनके जो हाँ हवाले कर दिया गया है।
बिल्कुल बिल्कुल। हवाले कर दिया है इसको, बिल्कुल।
और कल 24 घंटे में दो गाड़ियाँ जो है वो उनके लवाहिकीन कहा जाए या फिर उनके मालिकान, बेसिकली जो वर्ड होगा ना वो मालिकान होगा।
मालिकान के हवाले कर दी गई हैं,
मैं वही सोची थी कि क्या इसका एग्जैक्ट वर्ड होगा, जो आदिल मेरी हेल्प की कि मालिकान के दो गाड़ियाँ उनके हवाले कर दी गई। और इसी के साथ साथ हमारे जो फेशियल रिकग्निशन कैमराज हैं जी, एफ आर कैमराज, और जिनमें डेटाबेस मौजूद होता है तमाम जो मुलजिमान हैं उनका, पंद्रह अलर्ट जारी हुए हैं। इन कैमरा के सामने जो भी कोई मुलजिमान यानी जिनका डेटाबेस इन कैमराज में सेफ होता है, जब वो कैमरा के सामने से गुजरते हैं तो एक अलर्ट जनरेट होता है। तो कल इस हवाले से पंद्रह अलर्ट जनरेट किए गए, जिसमें बाद में फिर एक्शन भी लिया गया। और इसी के साथ साथ जो ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए PunjabPolice और Punjab Safe Cities Authority की विमेन सेफ्टी ऐप है, उस पर तीन ख़वातीन ने पुलिस की आ, मतलब रहनुमाई ली, पुलिस ने उनको असिस्ट किया।
रहनुमाई की है, बिल्कुल।
और इसी के साथ साथ ग्यारह ख़वातीन ने मुख्तलिफ़ क्यूरीज़, मुख्तलिफ़ चीज़ों की इन्फॉर्मेशन ख़वातीन लेना चाहती हैं कि हमारे साथ ऐसा मसला हो जाए तो हम क्या करें। तो ये भी आपको बताती चलूँ कि जैसे ही आप मैसेज करेंगे विद इन नो सेकेंड आपको रिप्लाई आएगा। हमारी फीमेल किसी भी किस्म की कोई परेशानी है, अगर आप कॉल नहीं कर सकती तो आपके मोबाइल में विमेन सेफ्टी ऐप ज़रूर डाउनलोड होनी चाहिए।
बिल्कुल ऐसा ही है,
जस्ट आप एक हाई का मैसेज भी करती हैं जी, आपको रिप्लाई आ जाता है। आप थ्रू मैसेज अपना मसला बता सकती हैं। अगर आपको पुलिस की हेल्प चाहिए तो प्रायोरिटी बेसिस पे पुलिस आपकी तरफ डिस्पैच की जाएगी। करना सिर्फ क्या है आपने जी, इस ऐप को डाउनलोड करना है और अपने आसपास तमाम ख़वातीन को भी गाइड करें ताकि इस एप्लीकेशन को वो इंस्टॉल करें और किसी की मदद हो जाए। तो मेरा ख्याल है क्या ही आपकी वजह से किसी की हेल्प हो जाए तो आजिल बड़ी खुशी होती है आपको कि मेरी वजह से किसी की हेल्प हो जाए, और ये भी एक नेकी है बहुत बड़ी, तो ऐसी नेकियां करते रहा कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
आजिल अगली क्या खबर है?
अच्छा, आपको पता है ताहिरा कि कल पहला रोज़ा था तो सिटी ट्रैफिक पुलिस जिन्होंने 24 घंटे वो बेचारे रोड पे रहते हैं, बिल्कुल इनकी ड्यूटी होती है।
बिल्कुल, और मेरा ख्याल है सबसे मुश्किल ड्यूटी इनकी होती है, अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा।
तो कल ताहिरा सिटी ट्रैफिक पुलिस के जो सीनियर अफसरान चले, बाकी जो सीनियर अफसरान समेत तमाम लोगों ने जो है रोड्स के ऊपर इफ्तारी की है जी।
हम्म।
तो ये बहुत एक कहते हैं कि इनका बड़ा रोल है।
हम्म।
उन्होंने सी टी ओ साहब का ये कहना है कि जी दाद के मुस्तहिक हैं जी, जो हमारी ट्रैफिक पुलिस है वो दाद के मुस्तहिक है, क्योंकि उन्हें बिल्कुल।
और ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने में इन्हीं अफसरान का बहुत बड़ा हाथ है और आजिल इस पे हमें तआवुन करना चाहिए इनके साथ, ये चीज़ देखी जाती है अक्सर।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। बीइंग शहरी आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप पुलिस के साथ भी तआवुन करें, खासकर सिटी ट्रैफिक पुलिस के साथ तआवुन करें। तो ये एक बड़ा अच्छा जो जेस्चर गया है जी कि हम बड़े फ़र्ज़ फ़र्ज़ शनास हैं।
हाँ, कि दिखाया गया इसकी हम फ़र्ज़ शनास हैं, पिक्चर्स बड़ी वायरल हुई और उसको देख के मैं भी खुद बड़ी इमोशनल हो गई। और जो मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में आज बात की थी ना कि हम अक्सर हाइपर हो जाते हैं, तो ये चीज़ भी देखी जाती है कि रोज़ा हमारा इफ्तार होने वाला है या हम कहीं किसी किसी जगह इफ्तारी लेने जा रहे हैं और ट्रैफिक में कहीं आप स्टक हो जाते हैं, तो आप अपना सारा गुस्सा उन अफसरान पर निकालते हैं जो आपकी मदद के लिए वहाँ मौजूद हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे ही है,
उनकी ड्यूटी ज़रूर है, वो अपनी ड्यूटी परफॉर्म करें, लेकिन आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप उनके साथ तआवुन करें और उनसे शाइस्तगी के साथ, इखलाक के साथ, इखलाक आजकल बहुत बड़ी चीज़ होती है, इखलाक का मुज़ाहिरा करते हुए उनसे अच्छे तरीके से नरमी से बात करें।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे
अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी है तो उनसे अगर आप प्यार से बात करेंगे तो उसका इम्पैक्ट हमेशा ही अच्छा आता है।
बिल्कुल ऐसे ही है।
और आखिर में हम जी बात करेंगे, जैसे हम रोज़ाना की बुनियाद पे गज़ा की बात करते हैं और अपने फ़लस्तीनी भाइयों की बात करते हैं, तो आज ना बात करें ऐसा कैसे हो सकता है। कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ फ़लस्तीनी शहीद हो गए और बहुत ही अफसोसनाक बात है। ये ख़बर देते हुए हमेशा बहुत अफसोस होता है और दिल दुखता है आपका, बिल्कुल दिल दुखता है।
दिल दुखता है, बिल्कुल ऐसे ही है ताहिरा।
और इस पे एक अच्छी चीज़ ये है कि जो हमारी एक निजी समाजी तंजीम है आजिल, उन्होंने पंद्रह हज़ार फ़लस्तीनियों के लिए राशन भिजवाया है यहाँ से और उसका सामान ट्रक्स जो राशन के वो चले गए हैं और साथ साथ सामान से लेस एम्बुलेंसेज भी भिजवाई गई हैं।
सही सही, बहुत ज़रूरी है, मेडिकल हेल्प बहुत ज़रूरी है।
तो यहाँ पे हम ये सारी हेल्प है जो आप कर सकते हैं यहाँ बैठे हुए। आप बहुत सी ऐसी तंजीमें हैं जो आपसे रिक्वेस्ट करती हैं, जो सॉलिड तंजीमें वैलिड, आपको पता है कि कौन कौन सी ऐसी तंजीमें हैं, आप उनसे कांटेक्ट करें। आपका जो भी आप देना चाहते हैं, जितनी भी अमाउंट आप दे सकते हैं, आप ज़रूर कंट्रीब्यूट करें। और इस हवाले से जो इन कंपनी के ऑनर थे उन्होंने कहा कि जी गज़ा जंग की वजह से जो भी हमारे करीबन 22 लाख अफराद अफेक्ट हैं इसमें फ़लस्तीन में, ये हम हम सब मुसलमानों के लिए बड़ा इम्तिहान है। तो आप जितनी कोशिश कर सकते हैं उतनी कोशिश करें, कंट्रीब्यूट करें, ताकि हमारी तरफ से कोई ना कोई हेल्प उनको ज़रूर मिले और उन रमज़ान के हवाले से स्पेशली।
बिल्कुल ऐसे है,
और बड़े ही एक ऐसे मनाजर हैं कि वो लोग इस सिचुएशन में भी पूरे भरपूर तरीके से अपने रोज़े रख रहे हैं और इबादत कर रहे हैं और अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, हमारी तो उनके लिए दुआ है। अब चलते हैं ब्रेक की तरफ, उसके बाद चलेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ। आपने रहना है हमारे।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग SafeCity. अच्छा ताहिरा, आपको पता है कि पाकिस्तान में जो तालीम का शोबा है इसके ऊपर अभी काफ़ी ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, इसमें मज़ीद बेहतरी की गुंजाइश है।
बिल्कुल।
और आपको पता है कि students को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है मज़ामीन के इंतखाब में, क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, ये बड़ा बहुत बड़ा इशू है।
और ताहिरा, पेरेंट्स जो हैं पाकिस्तान में ज़्यादातर पेरेंट्स के पास तीन ही शोबे हैं जी, या तो वो अपने बेटे को या बेटी को डॉक्टर बनाना चाहते हैं या इंजीनियर बनाना चाहते हैं या फिर अकाउंटेंट बनाना चाहते हैं, और ये नहीं देखते कि उनके बेटे का रुझान जो है वो क्या है, किस तरफ है,
हम्म ऐसे है। इंटरेस्ट क्या है। और अगर इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ आप उसको फोर्सफुली किसी फील्ड में भिजवाते हैं तो आज मेरा ख्याल है कि ना तो वो वो बन पाते हैं जो माँ बाप बनवाना चाहते हैं और ना वो सलाहियत उनमें रहती है जो उनमें एक्चुअल में थी।
बिल्कुल बिल्कुल
तो ये देखना बहुत ज़रूरी है कि इंटरेस्ट किस फील्ड में है और हर फील्ड में ही बेहतर ज़रूरत है students की, तलबा की आने की।
बिल्कुल ऐसा ही है,
तो इस पर बात करेंगे कि students की जो सब्जेक्ट सिलेक्शन है वो किस तरह से कराई जाए, career counseling students की कितनी ज़रूरी है, इस पर बात करेंगे। हमारे प्रोग्राम में मौजूद है डॉक्टर मोहम्मद फ़र्रुख, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर और department ji school of creative arts. Sir को प्रोग्राम में welcome कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
सर सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपने टाइम निकाला हमारे शो के लिए। सर मुझे सबसे पहले तो बताएं कि क्या आप समझते हैं कि तुलबा की यानी students की career counseling कितनी ज़रूरी है?
First of all thank you so much for having me in your show. अच्छा, ये जो आपने career counseling की बात की, this is one of the most important issue I believe. उसकी वजह यह है कि इस वक्त uh, जो दुनिया है वो बहुत सारी नई जिद्दतें और जहतें अख्तियार किए हुए है।
बिल्कुल
There are new corridors that that are opening और अनफॉर्चुनेटली जिसके बारे में हमारे पेरेंट्स या वो लोग जो हमें गाइड कर रहे होते हैं वो अवेयर नहीं होते हैं।
नहीं है, बिल्कुल ऐसे,
और उसका नुकसान ये होता है कि हमारे यहाँ आप देखें कि अभी भी वही सिस्टम जारी है कि जी जो पेरेंट्स ने सोच लिया हुआ है वही उसी पे ही चल रहे होते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है,
वो जी मेरा बेटा इंजीनियर बनेगा, डॉक्टर बनेगा, जैसे भी आपने स्टार्ट में बताया भी, तो उन्हीं चीज़ों को फोर्स कर रहे होते हैं। और उसका नुकसान ये होता है कि जब बच्चा जब आ, किसी ऐसी फील्ड में आता है जो कि उससे उसके इंटरेस्ट की नहीं है, तो वो देखता है कि यार जो दुनिया इस वक्त किसी और तरफ चल रही है, बट
बिल्कुल
बिल्कुल ऐसा ही है,
वो फोर्सफुली क्योंकि उस चीज़ को अडॉप्ट किए हुए है, उसके पेरेंट्स ने उसको फोर्स किया है, तो वो उसके अंदर उस तरह से क्योंकि he is not mentally with that field, तो वो उसको उस तरह से कर नहीं पाता है। तो I believe कि career counselling is a biggest issue जिसको अभी करने की ज़रूरत है
बिल्कुल
बिल्कुल ऐसा ही है,
और बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ इसको कर भी रही हैं, जो कि एक अच्छा पॉइंट है।
सही, बिल्कुल। सर आपकी यूनिवर्सिटी में कोई ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें तलबा को जो है career counseling पे रहनुमाई की जाती है?
हाँ, इस बिल्कुल है और शुरू में भी की जाती है और दरमियान में भी की जाती है। और सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप होता है जब वो एंटर हो रहा था सिस्टम में।
बिल्कुल
हमारी यूनिवर्सिटी ने हर डिपार्टमेंट के अंदर जो बीएस लेवल के अंदर जो है इंटरव्यूज़ जो है वो students के कंपलसरी कर दिए हुए हैं।
ठीक है,
सही,
उसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये होता है कि आप जब स्टूडेंट से मिलते हैं तो आप थोड़ा सा उससे बातचीत करते हैं तो आपको पता चल जाता है कि if he is interested in this field or not, या वो फोर्सफुली आ रहा है, तो आप उसको फिर उस हिसाब से गाइड भी कर सकते हैं।
yes, बिल्कुल
अगर आपको लगे कि ये बच्चा जो है वो किसी और तरफ जाना चाह रहा है, बिल्कुल मिसफिट है इसके लिए, तो आप उसको फर्दर दूसरे डिपार्टमेंट में रिकमेंड भी कर देते हैं।
स्विच कर ले ताकि वो बेहतर टाइम पे स्विच कर ले।
बिल्कुल टाइम पे स्विच कर लें। और प्लस क्योंकि देखें अगर वो एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में जा रहा है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस में ये नहीं है, उन्हें लगता है कि शायद वो हमारा बच्चा कहीं और ना चला जाए, बट हम उसको दूसरे डिपार्टमेंट की तरफ रिकमेंड करते हैं कि जी अगर ये बच्चा जो है दूसरे डिपार्टमेंट में ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकता है तो मेरे ख्याल इसको उधर होना चाहिए।
बिल्कुल ऐसा ही है, उधर ही होना चाहिए, बिल्कुल ऐसी है,
अच्छा सर, ये जो मज़ामीन और शोबे का इंतखाब है ये बहुत इशू रहता है students का कि वो आ, समझ नहीं पाते। एक तो बात होगी कि उनको इनके इंटरेस्ट के अगेंस्ट पेरेंट्स फोर्सफुली भिजवा देते हैं।
दूसरी चीज़ ये है कि स्टूडेंट खुद समझ नहीं पाता कि मेरा इंटरेस्ट क्या है, तो किस तरह से चूज़ किया जाए अपनी अपनी फील्ड को जो वाकई ही मुझे लगे कि ये मेरी फील्ड है, तो कैसे चूज़ किया जाए इसको?
हम्म। अच्छा, उस हवाले से अभी एच ई सी की जो नई पॉलिसीज़ हैं या जो जो मुख्तलिफ जो यूनिवर्सिटीज़ ने अडॉप्ट की हैं अभी जो रिसेंट पॉलिसीज़ हैं, उसमें सबसे अच्छी चीज़ ये है कि शुरू के जो आपके चार सेमेस्टर हैं वो तकरीबन सबके सेम हैं।
सही।
उसमें जो कोर्सेज जो एच ई सी ने इन्फोर्स किए हैं अभी, वो सारी डिपार्टमेंट्स तकरीबन एक जैसे पढ़ा रहे होते हैं मोस्टली।
सही,
थोड़ा बहुत उसमें ऊपर नीचे चेंज होता है, माइनर चेंज होता है उसमें।
चेंज, माइनर चेंज है उसमें। सही
ठीक है,
लाइक अगर मैं mass communication के स्टूडेंट्स हैं तो उसमें जो जनरल कोर्सेज़ के अलावा जो कंपलसरी कोर्सेज़ आएंगे फिर वो mass communication के आ जाएंगे।
सही।
इसी तरह ही जो अगर कोई मेडिकल या जो दूसरी फील्ड के जो स्टूडेंट्स हैं जो कि लाइक एक कंप्यूटर पढ़ना चाह रहा है या सोशल साइंसेज़ की तरफ जाना चाह रहे हैं,
ठीक है,
पढ़ना चाहिए, बिल्कुल
तो उनकी का, काफ़ी सारे जो कोर्सेज़ हैं स्पेशली सोशल साइंसेज़ के और इसके वाले वो मिल रहे
बिल्कुल
वो मिलते जुलते हैं, ठीक है,
होते हैं, वो सिमिलर होते हैं।
बिल्कुल
तो पहले दो सेमेस्टर्स या चार सेमेस्टर्स के बाद बच्चे को इतना आइडिया हो जाता है कि how much fit he is in this field.
बिल्कुल
और प्लस फिर ये कि क्योंकि हमारी हमारी अपनी यूनिवर्सिटी जो है वो मुख्तलिफ डिग्रीज ऑफर कर रही है, तो वो ये होता है कि जो बच्चा जब for example mass communication department में आया but he is not sure कि यार mass communication की तरफ उसको जाना है या फिल्म की तरफ जाना है या एनिमेशन की तरफ जाना है, किस तरफ जाना है,
मतलब आगे स्पेशलाइजेशन उसको किस फील्ड में करनी है, ठीक है,
बिल्कुल
तो वो आफ्टर फोर सेमेस्टर्स उसने सब कोर्सेज को टच किया होता है और उसके बाद वो बेहतर तौर पे अपनी मर्ज़ी का जो फील्ड है उसको चुन सकता है।
बिल्कुल डिसीजन ले सकता है, चूज सकता है।
चूज कर सकता है, ठीक है,
अच्छा सर, mass communication की बात हो रही है तो बताइएगा कि mass communication के जो तलबा हैं उनको कौन कौन सी की स्किल्स सिखाई जाती हैं?
अच्छा, अब हम लोग ना मोस्टली जो हमारी डिपार्टमेंट्स में हमारे टीचर और फैकल्टी, क्योंकि हम we are in connected with new technology plus जो नई स्किल्स हैं उसकी उसके लिए हम करते ही हैं कि आपके जो नए कोर्सेज़ हैं वो एडअप हो रहे हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
मोस्टली जो काम हो रहा है प्रैक्टिकल बेस हो रहा है, ठीक है।
सही।
हम कोशिश करते हैं कि बच्चों को on spot learning, practical experience और theory definitely the part of it, उसके बगैर आप डेफिनेटली
प्रैक्टिकल करवाएं, बिल्कुल सही, बिल्कुल ऐसे
ज़ाहिर है नहीं सीख सकते।
सर्वाइव नहीं कर सकते, बट जो प्रैक्टिकल पार्ट है उसका वो एक मेजर जो है पार्ट है उसका, और उसको हम फोकस करते हैं।
मेजर है, बिल्कुल ऐसा ही है।
अच्छा सर, जैसे हम बात कर रहे हैं प्रैक्टिकल की, जो कि बहुत ज़रूरी है अदर देन कि आप उसका कोर्स वर्क पढ़ रहे हैं, तो मार्केटिंग सारी की सारी डिजिटल वर्ल्ड में चेंज हो रही है, तो उस उस हवाले से फिर आप लोग क्या कुछ करिकुलम में चेंजेस भी करते हैं?
हम्म हम्म बिल्कुल करते हैं और किए हैं। आ, हमने जो न्यू मीडिया के कोर्सेज जो हैं, सोशल जो है आपके मीडिया है उसके हवाले से जो नए कोर्सेज हैं वो अडॉप्ट किए हैं।
सही।
ठीक है,
उनमें बच्चों को और बल्कि और बहुत सारी जो डिग्रीज़ हैं कुछ वो हमने जो कि सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं, जिसमें बच्चे उसको करने के बाद जो ख़ुद अपना जो है ऑनलाइन बिजनेस और काम और एनिमेशन और बहुत सारी जो mass communication की जो स्किल्स हैं जो कि आपके ट्रेडिशनल मीडिया के साथ एसोसिएट होती थी। आप देखें ना, आपके हमारे मोस्टली जो स्टूडेंट्स हमारे डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं, they have their own YouTube channels, ठीक है, they are opting new जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है जो कि ऑनलाइन है उसको बेस बनाते हुए नए बिजनेसेस की तरफ जा रहे
बिल्कुल ऐसा ही है सर। बिल्कुल।
बिल्कुल।
हैं। जो मीडिया के जो लर्निंग है उसकी जो स्किल्स है उनको इन्हांस करने के लिए हम उनको हेल्प करते हैं और नई जो चीज़ें हैं उनको साथ लेके हम उनको कोशिश करते हैं कि उनका जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है इस चीज़ का यूनिवर्सिटी के अंदर वो मैक्सिमाइज़ किया जा सके।
प्रैक्टिकल वर्क भी ठीक है।
राइट सर। सर अगर ये कहा जाए कि ये मौजूदा दौर और आने वाला दौर ये सोशल मीडिया का, तो गलत ना होगा।
बिल्कुल।
तो सर बताइएगा कि सोशल मीडिया जो है वो mass communication के ऊपर किस तरह से असरअंदाज हो रहा है?
देखिए, मुझे ये लगता है कि ये उसी का एक नया कॉरिडोर है, ठीक है।
सही।
मैं उसको ज़्यादा नेगेटिव नहीं लेता। मैं समझता हूँ कि देखें आपकी बहुत सारी जो स्किल्स हैं, बहुत सारी जो चीज़ें जो पहले ट्रेडिशनली हमारी चलती थी, आ, वो आपकी ऑन सोशल मीडिया के थ्रू या ई टेक के थ्रू जो है वो आपकी सिस्टमाइज हो गई हैं, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल ऐसे ही।
उसने उसने एक नया लिबादा ओढ़ लिया। आपका पहले न्यूज़पेपर था that was a printed, उसकी ई कॉपी आ गई है। अब आप जो है उसको ई पेपर आप
ऐसे ही है, ई पेपर आ गया है। बिल्कुल।
बिल्कुल ऐसे ही।
जो असेस कर सकते हैं। इसी तरह आपके जो जो ट्रेडिशनल आपके ड्रामाज और जो टीवी था उसकी जगह यूट्यूब और नई जो चीज़ें आ गई। तो ये आप देखें ना, they are working simultaneously.
बिल्कुल।
बहुत सारी हाँ चीज़ें स्विच हो रही हैं, उसी का आप समझिए लेटेस्ट वर्जन है ये।
टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंगली चीज़ें स्विच होती जा रही हैं, स्मार्ट चीज़ें हो रही हैं। सही, ठीक है।
बिल्कुल ऐसे ही।
अच्छा सर, जैसे हम बात करें कि students का करियर भी हो गया, फील्ड भी चूज़ कर ली, डिग्री भी ले ली, ये एक बड़ा अलमिया अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा हमारी सोसाइटी का या हमारे मुल्क का ब्रेन ड्रेन। students यहाँ से पढ़ते हैं, डिग्री लेते हैं और पाकिस्तान छोड़ के चले जाते हैं, इसका क्या सोल्यूशन और ये क्यों होता है?
हम्म। देखिए उसका ये बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे जो लोग हैं अभी जैसे अगर आप देखें ना कि चीज़ों के मुतल्लिक इंफॉर्मेशन होना, गवर्नमेंट और जो प्राइवेट सेक्टर का कोऑर्डिनेशन, ठीक है, फिर नई job opportunities, awareness about those opportunities, और इस चीज़ को इंश्योर करना कि हाँ if I am applying तो मुझे वो जो डिज़ायर रिजल्ट है, if I am on merit तो मुझे मिलेगा।
बिल्कुल ऐसे ही। बिल्कुल। मिलेगा, बिल्कुल ऐसे ही है।
देखिए इस चीज़ को इंश्योर करने की ज़रूरत है। जब तक हम इस चीज़ को इंश्योर नहीं करेंगे, चीज़ों को सिस्टमाइज नहीं करेंगे कि एक बंदा जो है ऑन मेरिट चीज़ों आ रहा है, ये अनफॉर्चुनेटली सिर्फ हमारा नहीं, जितने भी अंडर डेवलप्ड या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके साथ ये
ठीक है,
कंट्री सबका मसला
मसले मसाइल हैं,
उनका ये प्रॉब्लम
है, सबका इशू है, बिल्कुल
ठीक है,
ठीक है।
ऐसे।
जिसकी वजह से हम चीज़ें फैंटेसाइज करते हैं, एक ऐसे सिस्टम को फैंटेसाइज करते हैं जहाँ पे चीज़ें स्ट्रेट स्ट्रीम लाइन है, वी आर इन प्रोग्रेस.
हम्म
तो जिसकी वजह से मेरा ख्याल है कि एक बहुत बड़ा मसला है जिसकी वजह से लोग जो है प्रेफर करते हैं।
मतलब ये कहा जाए कि सिस्टमैटिक इश्यूज भी हैं और कुछ हम कुछ हम कुछ हद तक हम बहुत ज़्यादा ना डीमोटिवेट भी हो चुके हुए हैं।
यस,
हम वो अपॉर्चुनिटी को शायद देखना चाहते ही नहीं है और हमें हर चीज़ चूँकि प्लेट में भरी चाहिए और हम फिर स्विच करने को प्रेफर करते हैं रहने के बजाय।
हम्म, और डेफिनेटली और उस और एक और भी वजह है, देखें अगर हम यूएसए की बात करें ना तो यूएसए की इस वक्त जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है ना, जो इन जॉब है, they are about to retire.
सही।
ठीक है, पाकिस्तान में जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है they are जो आपकी यूथ है।
यूथ है, बिल्कुल।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है,
आप देखें कि अगर 50 प्लस आपकी पॉपुलेशन यूथ है तो आपको इतनी यूथ के लिए जो है जॉब क्रिएट करनी पड़ेगी,
हम्म।
बिल्कुल ऐसा
जबकि यूएसए और जापान जो है they are looking for the corridors के किस तरह से बाहर के लोगों को हम uh, जो है इंस्टॉल करें, यहाँ पे बाहर uh, जो है जॉब
करें,
सही।
जो है वो जो वैकेंसीज खाली हो रही हैं वहाँ पे फिल इन करें।
फिल इन करें, सही है,
तो देखें ये भी एक बहुत बड़ा मसला है ना यहाँ का।
सही। अच्छा सर, आपने अभी जिस तरह बताया कि यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में तो ऐसा इदारा मौजूद है जो career counseling करता है students की, बताइएगा कि वफाकी लेवल पे, वफाकी हुकूमत के लेवल पे या सूबाई हुकूमत के लेवल पे भी कोई ऐसा इदारा मौजूद है जिसमें career counseling की के लिए लिहाज से रहनुमाई ले सके स्टूडेंट ले सकें?
या ऐसे इदारों की ज़रूरत है?
देखें इस तरह के इदारों की ज़रूरत डेफिनेटली है, ठीक है, और I believe के ये जितनी भी जैसे एच ई सी है या और दूसरी जो अथॉरिटीज़ हैं उनको ये इंश्योर करना चाहिए कि जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इस पैटर्न को फॉलो करें,
सही।
सही।
ठीक है। बहुत से अच्छे इदारे हैं जो कि ऑलरेडी कर भी रहे हैं, ठीक है, और मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर काम करने की और ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है।
सही।
ठीक है।
और इसमें हमें जो जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं।
ठीक है।
We can use mainstream media to make parents aware, ठीक है, and of those people who are actually able, जिन्हें हम ओपिनियन लीडर्स कहते हैं, ठीक है, कि वो जो लोग जो है अपना रोल प्ले करें और लोगों को जो स्पेशली जो students हैं, जो यंग जनरेशन है, उनको लाइक गाइड करें बट फोर्स ना करें, ठीक है।
सही। सही।
सही।
ये एक बहुत बड़ा मसला है कि हम किसी बच्चे को जब टैग कर देते हैं ना कि यार इसने यही बनना है बड़े होके, और फिर वो, वो क्योंकि अगर वो उसको अचीव नहीं ना कर पा रहा, he is mentally shutting himself, वो अंदर भी वो उस चीज़ को फील कर रहा होता है।
बिल्कुल।
सही।
तो मेरा ख्याल है कि इसको हमें गवर्नमेंट को भी इस पर काम करने की ज़रूरत है।
काम करने की ज़रूरत है।
ज़रूरत है अभी।
ये एक मिसिंग जो आपने अभी कहा ना कि इसकी ज़रूरत है, बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जो कि कर रहे हैं, but again we need to highlight this issue, ठीक है, ताकि अब बेहतर तौर पे इस पर बात हो सके।
सही। बिल्कुल ऑन गवर्नमेंट गवर्नमेंट लेवल, सही। सही।
अच्छा, चूँकि आपका ताल्लुक भी मैस कॉम से और उन्हीं के students को आप पढ़ा रहे हैं, इस हवाले से मैं पूछना चाहूँगी कि क्या अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि ये नर्व्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नर्व्स वाले students होते हैं वो इस फील्ड में आगे ग्रो कर सकते हैं, या फिर कोई भी स्टूडेंट जिसका इंटरेस्ट हो वो आ सकता है, क्योंकि सहाफ़त ऐसी फील्ड है, देखा जाए तो ऑल ऑफ अ सडन कोई ब्लास्ट हो गया, खुदा ना खास्ता कोई ऐसा बड़ा सानेहा आ गया, तो अपने नर्व्स पे कंट्रोल करते हुए उसको सारी रिपोर्टिंग करनी है और वो सारी चीज़ें आगे फिर हेडलाइंस के तौर पे भिजवानी है, तो इस इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे?
डेफिनेटली देखें, डेफिनेटली गेम ऑफ नर्व्स तो है, ठीक है, इसमें कोई वो इशू नहीं है, but in our institutes what we are doing कि हम बच्चों को स्पेशली जब इंटर्नशिप प्रोग्राम्स होते हैं उसके अंदर बच्चों को रेगुलेट करें, उसके अंदर जो बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ दें जिस कि वो मैक्सिमम जो है इस इसका एक्सपोजर जो है वो हासिल कर सकें।
ठीक है।
देखें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि आपको प्रैक्टिस से आती हैं। आप अच्छा बोलते हैं, अच्छा सुनते हैं, आप किस तरह से आप न्यूज़ को कवर करते हैं, आपके लिए क्या एहतियात ज़रूरी है, किस हद तक आप एक चीज़ को कवर कर सकते हैं या हाईलाइट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें अब थ्योरी थियोरेटिकली तो हम बता रहे हैं,
हम्म।
सही।
बट प्रैक्टिकल जो है उसका जो है वो तब होता है जब बच्चे इंटर्नशिप प्रोग्राम्स में जाते हैं या प्रैक्टिकल जो हम मोक एक्सरसाइजेस करवाते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर,
सही।
मतलब कैपेबिलिटी हो और मज़ीद आप उसको पॉलिश करते हैं।
सही।
पॉलिश करते हैं डेफिनेटली।
अच्छा सर, चूँकि आपका ताल्लुक सहाफ़त से ही है, सर नए आने वाले चेहरे जो हैं सहाफ़त में, मीडिया में, सर उनके लिए क्या मशवरा देंगे?
उनके लिए ये मशवरा है जी कि corridors are open for you, ठीक है। जो लोग दम रखते हैं, पावर मतलब वर्क करते हैं, वो ऊपर जाते हैं।
सही।
ऐसा नहीं है कि जी एक सेचुरेशन पॉइंट आ गया तो अब नहीं, ऐसा नहीं है। निहाल इस गुलिस्तां में जितने बड़े हैं हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं।
बिल्कुल ऐसे ही
आप पहला स्टेप लेते हैं, उसके बाद ही आप आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
तो door is doors are open, ऐसा कुछ नहीं है कि जी सहाफ़त जो है बिल्कुल ही है, बट अभी जैसे रिसेंटली हमने देखा कि बहुत सारी जो हमारी सहाफ़ी तंजीमें भी और चैनल्स भी जो है they are working on it कि जी किस तरह से इसको एक बेहतर फील्ड के तौर पर लिया जा सकता है, ये इंट्रोड्यूस करवाया जा सकता है to the younger generation.
open.
Thank you so much sir, thank you.
Thank you so much.
नाज़रीन, जैसे कि सर ने बताया कि कोई भी ऐसा शोबा या ऐसी फील्ड नहीं है जिसमें आप काम नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप में विल है और आप कर सकते हैं तो आप वाकई कर सकते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है।
इसी बात पर लेते हैं छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ। Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग SafeCity और अब वक्त हुआ जाता है बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट का, दिलचस्प हो जी। तो आज क्या दिलचस्प खबर आज आप शेयर करेंगे?
बिल्कुल ताहिरा, मेरे पास एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी खबर है आज जो मैंने सोचा कि नाजरीन से ज़रूर शेयर की जानी चाहिए। आपको पता है कि ऑस्ट्रिया वियना जो है उसकी एक ट्रैवल कंपनी है जिसका नाम है इजी जेट हॉलीडेज़।
अच्छा,
अच्छा, उसने ना कहा कि हम सौ के करीब यूरोपीय होटल्स थे, उसने उनका सर्वे किया और कुछ चीज़ें हैं जो उनकी फहरिस्त उसने तैयार की जो पिछले साल मुसाफिर जो है वो होटल के कमरों में जो है भूल गए थे, छोड़ गए थे।
छोड़ आते थे। अच्छा, भूल आते थे, ठीक है।
बिल्कुल, बड़ी इंटरेस्टिंग सी ताहिरा चीज़ें हैं। अच्छा, नंबर सरे फहरिस्त जो उसमें नाम है जी वो है जी नकली दंदान।
नहीं, मेरी बात मेरी बात सुने, ये पचास सौ होटल्स को उन्होंने सर्वे करके चीज़ें निकाली। अच्छा, कि जो टूरिस्ट आते थे वो क्या क्या चीज़ें छोड़ जाते थे।
बिल्कुल, चीज़ें बरामद की, छोड़ जाते थे। बिल्कुल
अच्छा, उनमें जो उनको मैक्सिमम चीज़ें मिली वो आप बताने लगे हैं।
बिल्कुल। दस जो दस अजीबो गरीब चीज़ें थी जो उन्होंने देख उन, उनके मुताबिक के ये बड़ी अजीबो गरीब, वाकई बड़ी अजीबो गरीब सी चीज़ें हैं जो उन्होंने।
अच्छा, और उनमें क्या क्या शामिल था?
बिल्कुल, उसमें सबसे पहले जी नकली दंदान, नकली दंदान।
अच्छा,
अच्छा, दूसरी चीज़ आप सुन के बड़ी आई वाज लाइक सरप्राइज्ड। मतलब वो जो यूरोप है जो खुद को बड़ा बाशऊर और पढ़ा लिखा पढ़ी लिखी सोसाइटी जो जताता है।
अच्छा।
अच्छा जी, दूसरी चीज़ है जादू टूने का सामान।
हम्म।
आई वाज लाइक सरप्राइज जब मैंने ये पढ़ा।
अच्छा, मतलब ये ये हमेशा लगता था कि हमारे मुल्क में ऐसे काम होते हैं, लेकिन ये ऐसे यूरोपियन ममालिक में भी ये चीज़ें बहुत आम हैं, इसका मतलब है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, उसके अलावा ताहिरा शीशे की आंख है जी, दादी का खुशकिस्मत चाय का कप उसमें शामिल है।
और इसके अलावा और क्या मिला? अच्छा, आज ऐसी चीज़ें सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होती, इसका मतलब है कि पढ़े लिखे जाहिल हर जगह पाए जाते हैं।
बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, कमोड के पानी के टैंक के पीछे छुपे हजारों जर्मन सिक्के, ये तो मेरे ख्याल से एक अच्छी चीज है ना, जिस जिसको मिले होंगे तो उसकी तो लॉटरी लगी ना।
ठीक है। वाह वाह। हाँ। <laughs> लेकिन उसने छुपाया ही वहां पे क्यों, है ना?
बिल्कुल, ये तो वही जाने अब जिसने छुपाए हैं।
<laughs> टूरिस्ट आए अपने रहने के लिए, सिर्फ चंद दिन का क़याम होता है ना, उसके दौरान ऐसी चीज़ें भी साथ साथ लेके घूम रहे हैं, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं ये।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल।
वाह।
ताहिरा जोकर का लिबास है जी, हवा से फैलने वाली एक कश्ती है, मछली के अंडे और तस्बीह शामिल है जी, तस्बीह भी शामिल थी जो छोड़ गए टूरिस्ट वहां पे।
अच्छा। अच्छा, वैसे सारी चीज़ें मुझे बड़ी ऐसी लगी हैं कि जो आप ट्रैवल के दौरान जैसे तस्बीह तो जो लोग इबादत करते हैं अक्सर रख लेते हैं, इसके अलावा बाकी चीज़ों की मुझे समझ नहीं आई कि ये ट्रैवल करने के दौरान आपने अपने बैग में रखी हुई थी।
बिल्कुल
लो जी, ऐसी ऐसी बातें दुनिया में पता चलती हैं आजकल, क्या इंसान इंसान की अकल दंग रह जाती है।
दंग रह जाती है जी।
और वाकई हम भी हैरान रह गए हैं कि जादू टूने का सामान और ये नकली दंदान भी साथ रखा हुआ, चलो वो तो ज़रूरत हो, होगी किसी को, उसने रख लिया होगा।
बिल्कुल
सिक्के हैं और वो कमोड के पीछे छुपाए हुए हैं। खैर जी, दुनिया में बड़े अनोखे अनोखे काम होते हैं, इसलिए तो हम आपके लिए लाते हैं दिलचस्प अजीब खबरें। हमारे सेगमेंट का नाम भी है। अगली खबर आज बड़ी मेरे पास एक इंटरेस्टिंग सी खबर है। आपको स्पोर्ट्स कार का शौक है?
बिल्कुल, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, लेकिन जेब इजाजत नहीं देती।
<laughs> हाँ, लेकिन आदिल, अगर आपकी अच्छी होप हो और यकीन आपका हो तो इंशाल्लाह एक ऐसा दिन आएगा जब आदिल भी बहुत ही अच्छी ज़बरदस्त स्पोर्ट्स कार लेके लाहौर की सड़कों पे घूम रहे होंगे।
इंशाल्लाह।
बल्कि अगर दुआई मांगनी तो मखाला बड़ी मांग ली जाए, यूरोप में घूम रहे होंगे आप।
बिल्कुल। <laughs>
यूरोप जाने का शौक है? किसको नहीं होगा शौक है, घूमने फिरने का शौक है ना, तो घूमे फिरे लेकिन वापस अपने मुल्क आना है जी आपने।
बिल्कुल शौक है, बिल्कुल, किसको नहीं है।
अच्छा, स्पोर्ट्स कार की मैं बात इसलिए कर रही हूँ कि जी ये ब्रिटिश एक कंपनी है अमलगाम, ये बनाती है स्पोर्ट्स कार। और और भी बहुत सी जो स्पोर्ट्स कंपनियां हैं जिनकी गाड़ियां हैं, जैसे फ़ेरारी है, लैम्बोर्गिनी है, ऑस्टन मार्टिन है, ये जो कंपनियां हैं ये भी अपनी गाड़ियां इनसे बनवाती हैं और इनका इश्तराक है इन दो, दोनों कंपनीज़ का।
सही।
तो इंटरेस्टिंग बात ये थी कि अगर छोटे छोटे मॉडल हों तो ये कुछ डेज़ में भी गाड़ियाँ बना देते हैं, और चूँकि ये इतने कम टाइम में रिक्वायर्ड डिज़ाइन जो दूसरी कंपनियों के होते हैं उसको फुलफ़िल करते हुए इतना एक्यूरेट मॉडल बनाते हैं, इसलिए इन गाड़ियों की प्राइसेस आम गाड़ियों की निस्बत जो बड़ी गाड़ियां हैं वो ज़्यादा होती है।
हम्म सही,
तो अगर आपको भी शौक़ है लेविश किस्म की गाड़ी लेने का तो आप भी कांटेक्ट कर सकते हैं इस कंपनी से। तो ये था जी हमारा आज का शो। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत आपने इन्जॉय किया होगा, इंटरेस्टिंग खबरें आपको सुनने को मिली।
बिल्कुल ऐसे ही है।
और
अपनी जो आरा से ज़रूर हमें आगाह कीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए आप क्या देखना चाहते हैं, क्या चाहते हैं, क्या मज़ीद आप हमसे चाहते हैं। हम हमें अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा, बहुत ज़रूरी है जी आपकी आरा हमारे लिए।
और आपने फीडबैक अपनी आपने कहाँ देना है जी, हमारा Twitter का अकाउंट।
को दुआ में याद रखिए। रमज़ान मुबारक एक दफ़ा फिर से आपको। और अब लेते हैं इजाज़त, कल किसी नए प्रोग्राम के साथ कुछ अच्छी बातों के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने।